पेंगलोगू में देख रहे हैं वंदे भारत के इस सफ़र पर खुद प्रधानमंग्सी स्वक्ट्रे में मौझूद है लक्षिन भारत का दो दिवसी ये दौरा है और इसे उच्छी धेर में हरी जहन्दी दिखाकर रहवाना किया जाएगा वंदे भारत एक्स्पेस जब हम बात करते हैं कि किस तरह से इसको डिजाइन किया गया है तमाम जो modified versions है modern तकनीक आपको यहाँ पर में रही है और सबसे हम बात यह है कि सभी कुछ जो है वो make in India के इस वक्तव्यों को और मजबूत करता हुआ वंदे भारत एक्सपेस जहां तक हम गती की बात करते हैं गतीशी सुरक्षित और साथी साथ एक आपको वर्ल्ड क्लास जो यात्रा का experience होता है उसे आप तक मोहिया कराएगी हाला कि semi high speech train हम इसको मानते हैं और इसको design manufacturing या तमाम जो इसके modified versions या और उन्नत तक्मीग जो है वो भारत में ही निर्मित की गई है तो दक्षिन भारत के दो दिन के दौरे पर प्धान मंत्री है आप देख सकते हैं प्धान मंत्री हाथ हिला कर अब लबादन करते हुए और अभी कुछी देर में इसी वंदे भारत express को जो की चैननाई मैसूर वंदे भारत express है इसी train की सौगात मिलने वाली है बैंगलोरु वासियों को देश की पांचमी दक्षिन भारत की पहली वंदे भारत train जिसकी शुरुवात आप देख सकते ही एतिहास एक पल जिसके साक्षी हम बन रहे हैं इसे हरी जन्री दिखाएंगा अभी कुछी मिनिटों में प्धान मंत्री नाइंद्र म आपने आप में सुगमता के लिहास से काफी एहम और जब हम बात करते हैं कि एक एक्सपीजेंस यात्रा का सुगम बनाता हुआ आप देखते हैं पदान मंत्री वंदे भारत एक्सप्रेस को पाचवी ट्वें दक्षिन भारत के लिए जंडी दिखाते हुए वंदे भारत ए चैन्नाई, बैंगलोरू, मैफूर की जो कनेक्टिविटी है आप देखिए रिलमंत्री एश्वनी वेश्ण भी वहां मौझूद है तो कनेक्टिविटी के लिहास से वंदे भारत गतिशीलता को आगे बढ़ाती हुए और यह जब पट्री पर वंदे भारत चलती है तो कही ने कहीं देश की आर्थिक विवस्था की एक मद्बूत तस्वीर आप देख सकते हैं तो वंदे भारत चल पड़ी है देश की पांच मी दक्षिंभात की पहली ट्रेंग वंदे भारत